अटरू अपर जिला एवं सेशन न्यायाधीश ने युवती के अपहरण व घर में घुसकर मारपीट के मामले में फैसला सुनाते हुए दो आरोपियों को छह वर्ष के कारावास के साथ अर्थदंड से सजा सुनाई है। अपर लोक अभियोजक भगवान तिवारी ने बताया कि पीड़िता ने अटरू थाने में दर्ज हुए मुकदमे में पर्चा बयान में बताया कि 28 फरवरी 2017 को 11 बजे घर पर परिवार का कोई सदस्य नहीं होने पर घर के अंदर की कुंडी लगाकर नहा रही थी। इसी दौरान मकान के सामने रहने वाले दो युवक भाई राम प्रसाद व राम बाबू पुत्र हरि नारायण गेट तोड़कर अंदर आ गए। दोनों के हाथ में तलवारें थी और उनके हाथ में प्लास्टिक की पॉलिथीन में केरोसिन भरा हुआ था। केरोसिन को उन्होंने उसके शरीर पर डाल दिया, उसे खींचकर घर के बाहर ले गए और वह चिल्लाई तो उनके हाथों में तलवारें देखकर लोग डर गए। उसे दोनों भाई मुँह पर कपड़ा लगाकर मोटरसाइकिल पर बैठाकर शेरगढ़ के जंगल में ले गए, जहाँ पर दोनों भाइयों ने गले में रस्सी से फंदा लगाकर गला दबा दिया, जिससे बेहोश हो गई और मृत समझकर उसे छोड़कर चले गए। कुछ समय बाद होश आया तो एक पशुओं को चराने वाला चारावाह नजर आया। पीड़िता ने भाई को कॉल किया।